जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देवराधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल। मनुष्य के जीवन में कष्ट क्यों आते हैं? हम तो इसी बात के ऊपर रिसर्च करते हैं। पूरी ज़िंदगी हो गई कि मनुष्य को कष्ट क्यों मिलता है? हमें जितने भी व्यक्ति टकराते हैं, सभी कष्टमय वाले ही होते हैं। ये बात हमें समझ में नहीं आई। अब जब वो मिलते हैं, बातचीत की जाती है तो उनसे पूछा जाता है कि क्या आपने कभी रामायण जी पढ़ी? तो वो कहते नहीं पढ़ी। श्री राम जय राम जय जय राम। राम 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 राम, श्री राम राम राम। तो जो कष्ट में होते हैं उनसे पूछते हैं कि आपने रामायण जी पढ़ी तो वो यही कहते हैं कि हमने रामायण जी नहीं पढ़ी। अरे आपने हिंदू धर्म में पैदा हुए हिंदू सनातन धर्म की औलाद हो और आपने इतना बड़ा ग्रंथ जो जिसके आधार पर आज दुनिया राम राम शब्द बोल करके मुक्ति और मोक्ष पाती है, जिसके कई ऋषि मुनि साधु संत अपनी पूरी ज़िंदगी राम राम शब्द को बोलते बोलते मर गए। आपने उतना बड़ा ग्रंथ नहीं पढ़ा? कितनी बड़ी विडंबना है कि उन्हें यह नहीं मालूम कि हमारे यहाँ रामायण जी नामक भी कोई ग्रंथ है और उस ग्रंथ का एक एक चौपाई के लीजिए, एक एक श्लोक के लीजिए, वह बहुत बड़ा गुण रहस्य लिए हुए है। तो कष्ट तो आना स्वाभाविक बात है, क्योंकि ईश्वर ने जब आपको पैदा किया तो उसके लिए किताब दे दी थी रामायण, गीता, भागवत जी, कि आपको इन किताबों के अनुसार अपनी ज़िंदगी को चलाना है। परंतु आपने जो मैनुअल दिया था, ज़िंदगी जीने का मैनुअल, ज़िंदगी जीने के नियम कानून बताए थे, आपने उसके हिसाब से इस शरीर को नहीं चलाया, इस आत्मा को नहीं चलाया। जैसे आपको ईश्वर ने एक कंप्यूटर दे दिया, आप बाज़ार गए, आपने कंप्यूटर खरीद के लिया लैपटॉप खरीद के लिया मोबाइल खरीद के लेकर के आ गए, और उसके साथ में किताब भी दी जाती छोटी सी, जिसमें लिखा रहता है कि इस कंप्यूटर को, इस मशीन को कैसे चलाना है।
और आपने यदि उस मैनुअल के हिसाब से उस मशीन को नहीं चलाए तो मशीन बहुत जल्दी बिगड़ जाती है, बहुत जल्दी खराब भी हो जाती है। फिर आप मैकेनिक को बुलाओगे, फिर सुधारवाओगे, पैसा दोगे। इसी प्रकार ये अपना शरीर जो भगवान ने दिया है, उसके साथ साथ रामायण जी और गीता जी के साथ साथ श्री अठारह पुराण, वो भी आपको दिए कि इनके अनुसार तुम्हें चलना है। ये मैनुअल है हमारे जीवन जीने के मैनुअल है। यदि आपने उसके अनुसार नहीं चले तो कष्ट की प्राप्ति तो होगी होगी, यानी मशीन खराब हो जाएगी। इसी प्रकार से आपकी मशीन खराब हो जाएगी तो उसको सुधरवाना पड़ती है। ऐसे ही आपको अपनी जिंदगी में रामायण जी के अनुसार चलना पड़ेगा। इसीलिए क्या हुआ, राम जी को मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहा जाता है। यानी जो मनुष्य मर्यादा में रह करके जीवन जिएगा, मैनुअल के हिसाब से जीवन जिएगा, जो हमारे कानून बताए गए हैं उसके हिसाब से, धार्मिक कानून, तो तो वह सुखी रहेगा। और यदि आपने धार्मिक कानून के खिलाफ गए, यानी कि आपने वर्ण संकर विवाह कर लिया अपने बेटे का, अपनी बेटी का या स्वयं का, क्योंकि ये कलयुग चल रहा है, मर्यादाहीन हो गए हैं, आप में मर्यादा बची ही नहीं। और इस मर्यादाहीन होने की वजह से आप सब पाप कर्म कर रहे हो, तो ईश्वर आपको दुख, भय, रोग, शोक और वियोग तो देगा ही देगा। आपको कैंसर भी होगा, आपकी किडनी भी फेल होगी, शरीर खराब होगा, क्योंकि आपने उस अकाउंटिंग मैनुअल को पढ़ा ही नहीं। अब जिंदगी जीने का जो कानून है, श्री रामायण जी के अंदर जो नियम कानून बताए गए हैं कि एक भाई ने दूसरे भाई के लिए क्या त्याग किया, मां ने बेटे के लिए क्या त्याग किया, बेटे ने मां के लिए क्या त्याग किया, बेटे ने अपने पिता के लिए क्या त्याग किया, और क्या नियम कानून पर वह चले, उनकी क्या मर्यादाएं थी। इसीलिए तो श्री रामचंद्र जी को मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहा जाता है। तो आपने उस मर्यादा को तोड़ दिया, तो मर्यादाहीन हो गए हैं, तो कष्ट तो आपको मिलना ही मिलना है। फिर आप कहोगे हमने तो गुरु धारण कर रखा है, गुरु ने हमारी रक्षा नहीं की। अरे पाप कर्म करोगे तो गुरु आपकी कैसे रक्षा करेगा?
आपने मर्यादाओं को लांग दिया है। यानी जो मशीन भगवान ने आपको दी थी, ये शरीर रूपी, जिसके अंदर आत्मा नाम की चिप लगा दी थी, आपने इसको अच्छे तरीके से नहीं चलाया, यानी बटन गलत दबा दिए, तो दुख ही दुख आपको प्राप्त हो रहा है। और दुख से दूर रहना चाहते हो तो राम राम जी में रहो, यानी रामायण जी को अच्छे से पढ़ो और उसका अर्थ समझने का प्रयास करो। राम जी का अनुसरण करोगे तो दुख से मुक्त रहोगे, शोक से मुक्त रहोगे, कष्ट से दुख रहोगे, वेदना से दुख दूर रहोगे, अन्यथा कष्ट तो आएगा ही आएगा। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। राम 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 राम, श्री राम राम राम। पाप कट दुख मीट लेत राम नाम, पाप कट दुख मीट लेत राम नाम। भव समुद्र सुख नाम एक राम नाम, भव समुद्र सुख नाव एक राम नाम। राम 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 राम, श्री राम राम राम। परम शांति सुख निदान नित्य राम नाम, निराधार को आधार एक राम नाम, निराधार को आधार एक राम नाम। राम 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 राम, श्री राम राम राम। परम गोप्य परम इष्ट मंत्र राम नाम, परम गोप्य परम इष्ट मंत्र राम नाम। संत हृदय सदा बसत एक राम नाम, संत हृदय सदा बसत एक राम नाम। राम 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 राम, श्री राम राम राम।
महादेव सतत जपत दिव्य राम नाम। महादेव सतत जपत दिव्य राम नाम। काशी मरत मुक्ति करत कहत राम नाम। काशी मरत मुक्ति करत कहत राम नाम। राम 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 राम, श्री राम राम राम। मात पिता बंधु सखा सब ही राम नाम। मात पिता बंधु सखा सब ही राम नाम। भक्त जनन जीवन धन एक राम नाम। भक्त जनन जीवन धन एक राम नाम। राम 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 राम, श्री राम राम राम। प्रेम मुदित मन से कहो राम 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 राम, श्री राम राम राम। पाप कटे दुख मीटे लेत राम नाम, पाप कटे दुख मीटे लेत राम नाम। भव समुद्र सुखद नाव एक राम नाम। राम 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 राम, श्री राम राम राम। तो यदि आप पापों का नाश करना चाहते हो, अभी भी समय है, अभी भी कोई आपकी जान नहीं चली गई, <clears throat> अभी आपके शरीर में जान है, कष्ट जरूर भुगत रहे हो, परेशानी भुगत रहे हो, वेदना भुगत रहे हो, दुख भुगत रहे हो, परंतु अभी भी समय है, उठाओ रामायण जी को, उठाओ और रामायण जी को दस बार पढ़ो, जरा उसका अर्थ समझने का प्रयास करो और हिंदी ट्रांसलेशन वाली रामायण जी लेकर के आओ, यदि हिंदी जानते हो तो। और फिर उसके अनुसार खुद भी चलो और दूसरे लोगों को चलाने के लिए भी प्रेरित करो। यही आपके पापों का प्रायश्चित है। तो आपके पास कष्ट क्यों आ रहे हैं, आपको दुख क्यों मिल रहा है, आपको परेशानी क्यों मिल रही है? क्योंकि आपने अपने इस जीवन को, अपनी आत्मा को, इस शरीर को मर्यादा से हीन कर दिया, मर्यादाओं का उल्लंघन कर दिया, मर्यादाओं को लांघ गए हैं। तो कष्ट तो आना ही आना। जैसे एक जवान लड़की होती है, उसको माता पिता, भाई बहन, भाई बंधु सभी उसको कहते हैं कि भैया ये देहलीज मत उलांघना, हम सभी बार बार कह रहे हैं कि दहलीज मत उलांगना, परंतु यदि कोई लड़की दहलीज उलांग लेती है तो उसके जीवन में कष्टों का अंबार चालू हो जाता है, क्योंकि वो मर्यादा को लांग लेती है, उल्लंघन कर देती है, कानून तोड़ देती है, तो अब ऊपर वाला उसको कष्ट देना प्रारंभ करता है। इसी प्रकार से एक मनुष्य भी यदि अपने इस मनुष्य जीवन के जो नियम धर्म है उन्हीं उनको पालन नहीं करता है तो कष्ट की प्राप्ति होगी ही होगी। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। बोल सियापति रामचंद्र भगवान की जय।